हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब channel LWD Job में। कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय से VACANCY का बिल्कुल नया विज्ञापन है, जिसमें तेरह कस्तूरबा विद्यालय से VACANCY है। आपका सिलेक्शन इन तेरह कस्तूरबा विद्यालय में किसमें होगा, तो आप जब form apply करेंगे, मेरिट लिस्ट तैयार होगी, उसके आधार पर ही जो है आपको पता चलेगा। अलग-अलग सब्जेक्ट में VACANCY है, फीस बिल्कुल नहीं देनी है, ना ही कोई एग्ज़ाम होगा, ना ही कोई इंटरव्यू होगा। ठीक है, चयन जो है केवल मेरिट के आधार पर होगा। आपके हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, स्नातक और बीएड में जो आपके मार्क्स हैं उसके आधार पर ही सिलेक्शन आपका हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर सिद्धार्थनगर की चलेंगे और सिद्धार्थनगर की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जैसे ही आते हैं, यहाँ पर सबसे ऊपर बिल्कुल नया विज्ञापन है, teaching and non teaching vacancy in Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya. बस इस पर क्लिक करना है। ये जो है आवेदन पत्र का प्रारूप है, इसे ही आप लोगों को डाउनलोड करके फिल कर लेना है। लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इसे आप फिल कर लेंगे। अपने जितने भी टेंथ के बाद के अब तक के जो भी आपके डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी लेनी है, उनके नीचे साइन करने हैं और साथ में दो लिफाफे भी जो है इसमें अटैच्ड करने हैं। और जिस भी आरक्षित वर्ग से आप हैं तो वो सर्टिफिकेट का जो फ़ोटोकॉपी है वो भी आप लगाएँ और एप्लीकेशन form में भी जो है ये चीज़ मेंशन करें। ठीक है, आप लोगों को अभी बता दूंगी किस तरीके से जो है वो आप लोग आवेदन करेंगे। VACANCY जो है तेरह कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय से है, सिक्स टू एट को पढ़ाने के लिए शैक्षणिक और गैर शैक्षिक पद यानी teaching and non teaching staff के लिए 27 जुलाई 2024 को ये विज्ञापन जारी किया गया है। 16 अगस्त अंतिम तिथि है आवेदन करने की सिद्धार्थनगर के लिए। पाँच बजे तक आप आवेदन कर सकते हैं। आपका सिलेक्शन इन कस-, तेरह कस्तूरबा विद्यालय में किसमें होगा तो ये तो मेरिट जब बनेगी उसी से पता चलेगा। फिलहाल VACANCY जो है किन सब्जेक्ट की है तो गणित कुल जो है बाईस पदों पर VACANCY आई है, जिसमें गणित के दो पदों पर VACANCY है और अंग्रेजी के चार पदों पर VACANCY है, कंप्यूटर के आठ पदों पर VACANCY है। गणित के लिए और अंग्रेजी के लिए आप लोग अगर आवेदन करेंगे तो आप ग्रेजुएट होने चाहिए, बीएड आपका होना चाहिए और कोई भी टेट आपका क्लियर होना चाहिए। ठीक है, ctet यदि क्लियर है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। सैलरी यहाँ पर फुल टाइम टीचर्स की twenty four thousand two hundred per month. ये भी आप ध्यान दें, यहाँ पर आप जिस भी आरक्षित वर्ग से हैं तो आप लोग जो है अपना जो वर्ग है वो ज़रूर मेंशन किया करें एप्लीकेशन form में। कंप्यूटर टीचर के लिए जो कि अंशकालिक है, इसमें बीएड वाले, एलटी वाले या पीजीडीसीए, बीसीए, बीएससी कंप्यूटर वाले या फिर कोई भी आपने डिप्लोमा किया है ग्रेजुएशन के साथ में, तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। Ten thousand seven hundred eighty computer teacher की सैलरी है और कला क्राफ्ट टीचर की भी सैलरी समान है। कला क्राफ्ट के लिए कला क्राफ्ट एवं संगीत या गृह शिल्प, गृह विज्ञान विषय से होम साइंस से आप जो है ग्रेजुएशन हो और आपने बीएड किया हो या एलटी प्रशिक्षण। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए टेट की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें तीन पद हैं। सैलरी ten thousand seven hundred eighty है। आपने B P Ed, C P Ed, D P Ed किया है तो आप आवेदन कर सकते हैं। टेट जो है इसमें नहीं चाहिए। उर्दू टीचर की fourteen thousand five hundred twenty salary रहेगी। इसमें जो है ग्रेजुएट अगर आप हैं उर्दू में और आपके पास जो है कोई डिग्री डिप्लोमा है तो आवेदन करें। सहायक रसोईया चपरासी के लिए एट्थ पास रहेंगे। तो सीधे जो है चयन मेरिट के आधार पर होगा। जैसे आपके हाई स्कूल में, इंटरमीडिएट में, स्नातक में आपके जो है कितने मार्क्स हैं, तो इनका जो है टेन टेन परसेंट, जिसमें बीएड का आपका जो है वो थर्टी परसेंट ये होगा। अगर आप पहले से ही कस्तूरबा विद्यालय में पढ़ा रही हैं तो प्रत्येक पूर्ण अध्यापन के यानी आपका एक वर्ष का जो है दो अंक आपको मिलेंगे। आपने तीन वर्ष का किया है तो आपको छः अंक मिलेंगे और इस तरीके से जो है सभी अंकों का भार जोड़ा जाएगा और फिर मेरिट बनेगी। तो यहाँ पर जो है आप ध्यान दें, सबसे पहले संविदा के आधार पर ही वैकेंसी आती है। जो भी कैंडिडेट अगर सोच रहे हैं कि कस्तूरबा विद्यालय में जब परमानेंट वैकेंसी आएगी तभी जो है हम form apply करेंगे, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पर ही जो है आप लोगों को पता लग गया होगा कि यहाँ पर जो पहले से ही पढ़ा रहे हैं टीचर, उनको काफ़ी फ़ायदा होता है। हर साल उनको जो है इसका बेनिफिट मिलता ही है। जैसे ही नेक्स्ट ईयर दोबारा से वैकेंसी आती है, यही दोबारा से जो है आवेदन करते हैं और इनको जो है इनका नंबर सबसे पहले आता है, क्योंकि इनको जो है अंक भी मिलते हैं हर वर्ष के। ठीक है, तो संविदा पर ही वैकेंसी होती है और यही जो है वो बिल्कुल रेगुलर बन जाते हैं। हर साल जो है यहीं पर रहते हैं। जब तक आप चाह सक चाह सकते हैं तब तक आप जो है उसी स्कूल में पढ़ा सकते हैं। आवश्यक नियम और शर्तें जो है वो बिल्कुल पढ़ लें। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो मैंने आप लोगों को बता दी है। न्यूनतम 25 वर्ष और अधिकतम जो है 45 वर्ष तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। आरक्षण जो है राज्य सरकार के प्रावधानों के अनुसार ही देय होगा, जो भी आरक्षित वर्ग हैं उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो भी नियम है उसके आधार पर।
ये ऑफिशियल वेबसाइट है। आपका चयन जो है 11 माह 29 दिन के लिए होगा और कार्य में ग्रेडिंग के आधार पर आपको ग्रेड दिया जाएगा, पूरे साल में आपको मिलेंगे। ग्रेडिंग के आधार पर संतोषजनक पाए जाने पर आगामी सत्र के लिए, नेक्स्ट ईयर के लिए सेवा अनुबंध का विस्तारीकरण किया जा सकता है। ठीक है, तो आपकी पोस्ट को आगे बढ़ाते जाएंगे। इसमें घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि आप जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पर यहाँ पर सिलेक्ट होते हैं तो आप कितने वर्ष बने रहते हैं, ये आपकी इच्छा पर होता है, क्योंकि अगर आप काम अच्छा करते हैं तो आप बिल्कुल बने रह सकते हैं यहाँ पर रेगुलर। अब यहाँ पर जो है विशेष तौर पे आप ध्यान दें, एड्रेस तो आपका यही रहेगा, कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सिद्धार्थ नगर उत्तर प्रदेश। स्पीड पोस्ट या पंजीकृत डाक यानी रजिस्टर पोस्ट करना है। आवेदन पत्र के साथ में क्या-क्या लगाएंगे आप, तो दो स्वप्रमाणित फोटो, यानी फोटो पर जो है आपके खुद के साइन हो। नीचे समस्त शैक्षिक प्रशैक्षणिक अंक पत्र, प्रमाण पत्र, अगर अनुभव है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का तो वो अनुभव प्रमाण पत्र, सामान्य निवास प्रमाण पत्र जो विवाहित हैं पिता के पक्ष का, जाति प्रमाण पत्र, राजपत्रित अधिकारियों द्वारा निर्गत दो चरित्र प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, टेट आपका क्लियर है तो ये सर्टिफिकेट, और अगर और भी कोई जो है आपने उच्च योग्यता हासिल की है तो इन सब की फोटोकॉपी, इन सब की फोटोकॉपी लगेगी। दो लिफाफे स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट से निर्धारित शुल्क के डाक टिकट लगे हुए जरूर लगाएं। आवेदन पत्र के लिफाफे पर आवेदित पद, पद का नाम, विषय के सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं और आरक्षण वर्ग। अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो आप उसे ब्लैंक छोड़ दें, कुछ नहीं लिखें। अगर आप आरक्षित वर्ग से हैं तो अपना जो है आरक्षण वर्ग जरूर लिखें। सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आएँ सिद्धार्थ नगर की। यहाँ पर आप लोगों को होम पेज पर ही जो है व्हाट्स न्यू में सबसे ऊपर नजर आएगा, teaching and non teaching vacancy in Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya. इस पर क्लिक कर लेंगे। नेक्स्ट पेज जो ओपन होगा तो इसमें स्टार्टिंग डेट जो है 29 जुलाई है, एंडिंग डेट जो है 16 अगस्त 2024 है। व्यू पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन और आवेदन पत्र का प्रारूप। अगर आप डाउनलोड करेंगे तो आगे जो है यहाँ पर दिया हुआ है साइन डाउनलोड का, इस पर क्लिक करके क्लिक here to download. ठीक है, तो ये पूरी जानकारी थी। और भी किसी राज्य की वैकेंसी आएगी, कस्तूरबा विद्यालय से वैकेंसी फिलहाल उत्तर प्रदेश से जो है वो लगातार आ रही है जिले वाइज, और भी राज्यों की आएगी, बिल्कुल आप लोग वेट करें। Thank you.